कोरोना सिर्फ पर्व में ही क्यों आ रहे हैं? ये तो चुनाव में भी आ सकते हैं, क्योंकि देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या लोगों का भीड़ होता है तो चुनावी रैली में होता है, चुनावी सभा में होता है, तो वहाँ पे कोरोना नहीं होता है और सरकार आसानी से चुनाव करा लेते हैं। लेकिन जब भी पर्व आता है, बीते दिन होली हो या शुभरात हो, तो बहुत सारे नियम आ गए थे कि आप समारोह नहीं कर सकते हैं, मिलन समारोह नहीं कर सकते हैं, भीड़ इकट्ठा नहीं कर सकते हैं। सरकार को यहाँ पे नज़र बहुत जल्दी आ जाती है। नमस्ते, नमस्कार, मेरा नाम है एलबी शाह और आप देख रहे हैं Shah Newz. हम बात कर रहे हैं कोरोना पे कि कोरोना सिर्फ पर्व में ही क्यों आता है, सरकार की चुनावी रैली में क्यों नहीं आता, जहां के हजारों हजार संख्या में लोग खड़े होते हैं और वो भी बिना डिस्टेंस का और बिना मास्क का, वहाँ पे कोरोना नहीं फैलता है। तो सबसे पहले मैं आपको अपडेट दे दूं कि बिहार में कोरोना का रिपोर्ट कितना है अभी तक का। तो मैं आपको बता दूं कि बिहार में अभी तक का कोरोना केस 2,65,000 है, जबकि 24 घंटे में दो सौ उनसठ केसेज आए हैं। और पटना का केसेज मैं आपको बता दूं तो पटना का केसेज है, टोटल केस है 207, जिसमें एक्टिव केस है दो सौ एक सौ नवासी और टोटल रिकवर है 16। तो मैं बात करूं बीस अपने मोतिहारी जिला की, तो मोतिहारी जिला का केस है 37, जिसमें एक्टिव केस है 35 और टोटल रिकवर है 2। तो इस तरह है कोरोना का रिपोर्ट। तो मैं बात कर रहा था कि कोरोना सिर्फ पर्व में ही क्यों आता है। सरकार की चुनावी जंग में, जैसे कि अभी वेस्ट बंगाल में चुनाव चल रहा है, वहाँ पे Lockdown क्यों नहीं है, वहाँ पे कोरोना क्या नहीं है? मैं आप सभी से पूछना चाहता हूँ कि वेस्ट बंगाल में कोरोना है या नहीं, वहाँ पे लोगों को कोरोना हो रहा है या नहीं हो रहा है। आप सारे लोग गूगल पे जाइए और सर्च कीजिएगा कि वेस्ट बंगाल में कोरोना है या नहीं। गूगल क्या जवाब देती है, या तो आप तो जान ही रहे हैं कि कोरोना कहाँ कहाँ है और कहाँ कहाँ नहीं है। जब भी कोई पर्व आता है, हिंदू का हो या मुस्लिम का हो या सिख का हो या ईसाई का हो, किसी भी हो, तो वहाँ पर सरकार सख्ती से पेश आते हैं, बहुत सारे नियम और रूल्स रेगुलेशन लगाते हैं। जैसे बीते दिन होली में मिलन समारोह पर रोक लगा था, लोग मिलन समारोह नहीं कर पाए, अपने घर पे होली मनाए। अगर लेकिन बंगाल में चुनाव चल रहा है तो वहाँ पे Lockdown भी नहीं है, या पार्टी किसी भी हो, बहुत सारे पार्टी वहाँ पे चुनाव लड़ रही है, मैं किसी पार्टी दल का नाम नहीं लूँगा, लेकिन वहाँ पे भी चुनाव हो रहा है, वहाँ पे Lockdown नहीं लग रहे हैं। तो आपकी क्या राय है, अपनी राय ज़रूर बताइएगा। कोरोना को लेकर सरकार को अपनी सुझाव आप क्या दे सकते हैं। धन्यवाद।